सॉफ्ट तुरंत मुँह में घुल जाने वाली बिना गैस जलाए 10 मिनट में ये मिठाई आप बना के इसको सर्व कर सकते हैं किसी भी ओकेशन पे। तो इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है, बस एक ग्राइंडर में एक कप ले लिया है यहाँ पे मैंने शक्कर, तीन हरी इलायची ले लिया है जिसके बीज इस तरीके से निकाल लेंगे। इसका छिलका आप चाय बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीनों इलायची को छील के हमने चीनी में डाल दिया है। अब इसके बाद हम ले लेंगे यहाँ पे काजू। काजू डालने से क्या है, जो स्वीट बनती है हमारी बहुत ही सॉफ्ट बनती है। आप इसके जगह पे कुछ भी डाल सकते हैं, बादाम भी डाल सकते हैं, आपको जो भी ड्राई फ्रूट हो डाल सकते हैं। नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको ग्राइंड करने के बाद हमारा फाइन पाउडर एकदम तैयार हो जाएगा। अब इसको एक बाउल में हमने ट्रांसफ़र कर लिया है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है one fourth cup desiccated coconut, नारियल का बुरादा, और उतना ही जितना क्वांटिटी हमने डेसिकेटेड कोकोनट लिया था उतना ही हमने मिल्क पाउडर ले लिया है, वन फोर्थ कप ले लिया है मिल्क पाउडर। इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो है छेना। आप पनीर भी ले सकते हैं जो बिल्कुल फ्रेश हो, तुरंत की बनी हुई हो, जो एकदम सॉफ्ट हो, क्योंकि पनीर जब एकदम सॉफ्ट रहेगी तो ये बहुत ही अच्छे से घुल जाएगी और सभी मिक्सचर में मिक्स हो जाएगी अच्छी तरीके से। और अगर आप चाहते हैं तो दूध को बॉईल करके उसमें थोड़ा सा नींबू डाल के फाड़ के तो हम इस तरीके से भी उसको ले सकते हैं। तो बहुत ही सॉफ्ट होना चाहिए और ये एकदम फ्रेश होना चाहिए, तभी मिठाई जो है वो एकदम अच्छे से बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया है पाउडर में और पनीर को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, इसमें कुछ भी नहीं ऐड करेंगे। पहले तो आप इसको चाहें तो स्पैचुला से मिक्स कर सकते हैं, फिर उसके बाद हमें हाथ से इसको मिक्स करना पड़ता है। बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद कुछ इस तरीके से ये हो जाता है। ये ड्राई नहीं होता है क्योंकि यहाँ पे मैंने फ्रेश पनीर डाला है तो फिर ये सॉफ्ट हो जाता है बाद में। इस तरीके से मिक्स करने के बाद हम एक बटर पेपर ले लेंगे या फिर आप किसी पॉलीथीन को भी ले सकते हैं। तो बटर पेपर में जो चिप चिपकता नहीं है, इको फ्रेंडली भी है। तो यहाँ पे मैंने सारी मिठाई को इस तरीके से डाल दिया है। इसको इस तरीके से रख के हम रोल कर देंगे। आप अगर चाहते हैं इसको पीसेस में कट करना तो आप वैसे भी कट कर सकते हैं। हम इसको इस तरीके से रोल करके गोल गोल शेप दे सकते हैं या फिर चौकोर आप बनाना चाहते हैं, जिस तरीके से भी आप बना बनाना चाहते हैं आप उसी तरीके से इसका शेप दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से रोल करके गोल गोल रख दिया है। अब इसको हम 10 से 15 मिनट तक फ्रीज़र में रख देंगे और अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो इसको 20 से 25 मिनट तक के लिए रख दें ताकि ये एकदम अच्छे से सेट हो जाए।
इस तरीके से मैंने बना के इसको फ्रिज में रख दिया। 20 मिनट बाद निकालने के बाद हम इसको निकाल देंगे। रैपर जो है, रैपर निकाल के इसको थोड़ा सा गोल कर लेंगे ताकि जो शेप है हमारा वो एकदम अच्छे से आ जाए। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से ये निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। यहाँ पे मैंने गोल गोल ले लिया है और कुछ सिल्वर चांदी के वर्क्स आप चाहें तो इसको लगा सकते हैं, नहीं चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा लुक अच्छा आता है इसलिए यहाँ पे मैंने लगा दिया है। इसको लगा लेने के बाद हम चाकू से काट लेंगे। कोई भी चाकू आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट रहता है तो ये कट जाता है आसानी से। यहाँ सारे पीसेस में मैंने काट लिया है। आप चाहें तो इसके ऊपर से थोड़ा सा फूड कलर भी लगाएं। अगर कोई कलर आप करना चाहते हैं तो बीच में डॉट जैसे रख सकते हैं, नहीं चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट मिठाई हमारी बनके तैयार हो चुकी है। ना गैस जलाने की झंझट, ना कोई और, 10 मिनट में बनके तैयार हो चुकी है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।